नमस्कार, बहुत स्वागत है, देख रहे हैं Jyotish Zara Hat Ke आपके साथ मैं हूं आपका astrofriend santosh santoshi. बकवास करने वाली राशियाँ, बकवास राशियाँ नहीं, ऐसी राशियाँ जिनके कुछ नक्षत्रों के कारण आदमी बकवास करता है। बकवास किसे कहते हैं? ऐसी बात जिसका कोई सर पैर ना हो, ऐसी बात जिसका कोई औचित्य ना हो, मतलब रीजन ना हो क्यों आप बोल रहे हैं, ऐसी बात जिससे कोई लाभ ना होने वाली हो, ऐसी बात जिसका ज्ञान से कोई सरोकार ना हो, ऐसी बात को बकवास कहते हैं। अलग-अलग क्षेत्रों में इसे अलग-अलग नाम से बोलते हैं। जैसे हम लोग जब इलाहाबाद में पढ़ाई करते थे तो वहाँ बोला जाता है बकैती, मतलब बहुत बढ़ चढ़ करके फालतू का बोलना। ओवरऑल मिलाकर के जो अननेसेसरली बात करता है, अनावश्यक बात करता है, उसे बकवास, अरे बकवास बंद कर, बकवास कहते हैं। नक्षत्रों के कारण हमारा स्वभाव बनता है। जैसे मान लीजिए कि हमारा विशाखा नक्षत्र का चतुर्थ चरण है, चंद्रमा जीरो डिग्री का वृश्चिक राशि में, तो बृहस्पति नक्षत्र स्वामी है, तो स्वभाव में अलग तरह का ठहराव आ जाएगा। यकीनन इसमें दो राय नहीं कि मैंने अपने बहुत सारे कार्यक्रमों में भी बताया है, चंद्रमा का रोल हमारे जीवन में सबसे ज्यादा होता है, सबसे ज्यादा होता है। इतनी जगहों से कनेक्ट कर देंगे। छाती, चतुर्थ भाव चंद्रमा, माँ के छाती से दूध पहले आहार के रूप में बच्चे के मन में आता है, सुख वहीं पर है। माँ का संबंध चंद्रमा से है। चंद्रमा के भवात भवोग के आधार पर आपकी दशा का निर्धारण होता है। और हम कहाँ पड़े रहते हैं? हाय रे राम गज केसरिया, हाय रे राम सस योग, मालव्य योग, रूचक योग, धत्ते। सिर्फ और सिर्फ चंद्रमा को अगर आपने पकड़ लिया तो कुंडली की पूरी स्थिति को आपने अपने सांचे में ढाल लिया। और यहीं से निकलती है बकवास करने वाली राशियाँ। नंबर एक पर आती है जो राशि बहुत बकवास करती है, मिथुन राशि, विद ड्यू रिस्पेक्ट। <laughs> अब है तो है। नंबर दो, कर्क राशि। हाँ, मेरे सामने कोई आता है, शुरू कर देगा अचानक से, हमें टोकना पड़ता है कि मुझे क्यों बता रहे हैं। हम भला पंडित जी के यहाँ गए थे तो उन्होंने ऐसे बोल दिया था, तो हमने ऐसे किया, फिर हमारे साथ ऐसे हो गया, फिर हम अब, अब हम क्या करें, अब हम क्या करें, हमें काहे बताए, हमारे पास आए हैं, अब नई शुरुआत करने जा रहे हैं, आप उसे शुरू करिए। पर दादा दादा मतलब जो आवश्यक नहीं है उसे बोलना बकवास की श्रेणी में आता है। मिथुन और कर्क दो लोगों का नाम इसमें आ गया है। नंबर तीन पर आता है अनुराधा नक्षत्र के कारण वृश्चिक राशि। मिथुन, कर्क, वृश्चिक। नंबर चार पर बकवास करने वाली राशि का नाम है नन अदर देन कुंभ राशि। और पांचवें नंबर की बकवास करने वाली राशि का नाम मीन राशि। ये पांच राशियां हैं जो बहुत बकवास करती हैं, अनावश्यक बात को खींचती हैं, जिस बात का कोई सरोकार नहीं, औचित्य नहीं, उसको खींच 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 खींच। कोई भी रिश्ता हो, आपकी माँ की राशि मिथुन है, चंद्रमा की राशि, मून साइन की बात कर रहे हैं, लेकिन अगर इन राशियों के लग्न हैं आपके तो भी आपके अंदर लक्षण आएगा। और अगर इन राशियों की आपकी पुकार नाम वाली राशियां हैं, जैसे मान लीजिए आपकी नाम, आपका नाम छवि है तो ये मिथुन राशि में आएगा। आपका नाम कुसुम है का अक्षर से, तो मिथुन में आएगा। तो ऐसी अगर पुकार नाम की राशियां भी, मतलब तीन तरह से आप देखिएगा, तीन तरह से इसे देखना है, पुकार नाम, मून साइन कुंडली वाली राशि का नाम और लग्न राशि। सूर्य राशि नहीं, सन साइन नहीं देखना है, डेट ऑफ बर्थ से मत देखिएगा, नहीं मैच करेगा। तो मिथुन, कर्क, वृश्चिक, कुंभ, मीन, ये राशियां हैं। ऐसी राशि वालों को थोड़ा सा अपने वाणी पर अंकुश रखना होता है, कम बोलना होता है, क्योंकि अगर आप ऐसे ही बोलते रहेंगे तो आप अपना पोल खोलते रहेंगे। बहुत आभार आप लोगों का व्यक्त करते हैं, हमें अनुमति दीजिएगा, अपना बहुत ख्याल रखें, हंसते मुस्कुराते खिलखिलाते रहें। और हाँ, 19 से 25 गया जी, जल्दी करिएगा, बुकिंग करा लीजिए, पितरों की बात है। धन्यवाद, नमस्कार।
आचार्य विश्व प्रसिद्ध ज्योतिषाचार्य santosh santoshi ji ने अपने तेरह वर्षों के कठोर रिसर्च के बाद आप सबके खुशहाल जीवन के लिए लाए हैं एक अनमोल उपहार ग्रहदीप। समस्त प्रकृति की शक्ति को अपने अंदर समेटे ये ग्रहदीप आप सबके जीवन में पूरी तरह से खुशियां ला सकता है। कैसी भी दशा, कैसा भी ग्रहों का हो दुष्प्रभाव, बस एक ग्रहदीप आपके जीवन को भर देगा खुशियों से। हर समस्या के लिए अलग अलग ग्रहदीप, जैसे नौकरी के लिए सूर्य ग्रह दीप, व्यापार के लिए बुध ग्रह दीप, संतान के लिए संतान गोपाल, धन हेतु महालक्ष्मी, कर्ज कोर्ट विवाद मंगल ग्रह दीप, मॉडलिंग और एक्ट्रेस बनने के लिए शुक्र ग्रह दीप। तो अगर आपको भी खुशियों की चाह है, मंगवाइए अपना खास ग्रह दीप। दीप एक, खुशियां अनेक।